नमस्कार दोस्तों, आज इस video में आपको EXIM Bank EXIM Bank का मतलब है एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक है। ये भारत सरकार का ही एक बैंक है जो इंडिया के एक्सपोर्ट इंपोर्ट के लिए काम करता है और इसमें जूनियर मैनेजमेंट स्केल वन के लिए काफ़ी सारी वैकेंसी निकली है। ये वैकेंसी आपको कैसे अप्लाई करनी है, क्या स्टार्टिंग डेट है, क्या लास्ट डेट है और किन किन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है ताकि आपका सिलेक्शन हो सके, ये सब जानने के लिए आप इस video को अंत तक देखते रहिए। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे, अगर ये video आपको अच्छी लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे, आप इस video को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। चैनल को, इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए ताकि आने वाले नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। हम स्टार्ट करते हैं Exim bank of Exim bank. ये भारत का एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक है। इसमें direct recruitment drive for management training, जो जैसे बैंक में पीओ होता है उसी तरह इसमें स्केल वन होता है। इसके सबसे पहले हम बात करते हैं, वेबसाइट ओपन होगी, इसका जो लिंक ओपन होगा वो 18 सितंबर से होगा और लास्ट डेट है वो 7 अक्टूबर 2024 है। और टेंटेटिव एग्जाम के लिए जो डेट दी गई है वो है अक्टूबर 2024 में ही आपका एग्जाम हो जाएगा। एग्जाम का, एग्जाम में क्या क्या चीज़ें पूछी जाएंगी आपको अप्लाई करने के लिए, ये जो एड्रेस है ये दिया गया है H T T P colon slash slash W W W Exim bank India dot in के करियर सेक्शन में जाएंगे आप, वहाँ पे आपको ये पूरी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। फिर हम बात करते हैं नंबर ऑफ पोस्ट, कितनी पोस्ट हैं इसमें। अनरिजर्व के लिए 22 हैं, एससी के लिए 7 हैं, एसटी के लिए 3 हैं, ओबीसी के लिए 13 पोस्ट हैं और ईडब्ल्यूएस के लिए 5 सीट हैं और 2 फिजिकली पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए 2 पोस्ट, ऐसे मिला के टोटल पोस्ट होती हैं 50। फिर आगे हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इस EXIM Bank के जूनियर स्केल वन को अप्लाई करने के लिए क्या होना चाहिए। The eligibility criteria, इसमें आपकी मिनिमम 60% मार्क्स होने चाहिए आपके ग्रेजुएशन में। वो आपकी ग्रेजुएशन है वो three years full time duration की होनी चाहिए। अगर आपने post graduation M B A, P G D C A, P G D M, M M S F with specialisation in finance और इंटरनेशनल बिजनेस में की हुई है, या आप चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं दो या दो साल की, एक तो आपने अगर ग्रेजुएशन करके M B A, P G D C A, P G D A B M, M M S, M B A finance या इंटरनेशनल बिजनेस में की हुई है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा, अगर आप सी ए हैं तो आपने, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के बाद में इसका जो एग्ज़ाम होगा वो अक्टूबर 2024 में ही आपका एग्ज़ाम होगा। फिर बात करते हैं हम age limit की।
age limit इसमें 21 साल से 28 साल होनी चाहिए। 1 अगस्त 2024 को आपकी डेट चेक की जाएगी, उसी हिसाब से आपको देखना है। अगर आप एससी कैंडिडेट हैं आप 33 इयर्स तक अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप ओबीसी हैं आप 31 साल तक अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप पीडब्ल्यूडी एससी हैं तो आप 43 तक इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Reservation as per government rule आपको दिया जाएगा इसमें। उसके बाद में जो पे स्केल है, पे स्केल की अगर हम बात करें ये है बासठ हज़ार चार सौ अस्सी से लेके और पिचासी हज़ार नौ सौ बीस तक। जो ट्वेल्थ बाईपेडल सेटलमेंट है उसके हिसाब से करीब आपको अठासी हज़ार रुपये पर मंथ एक मेट्रो सिटी में अगर आपकी जॉब लगती है तो मिल जाएगा। उसके बाद बात करते हैं, इसमें दिया हुआ है जो एग्ज़ाम होगा वो अगर कैंडिडेट उसमें कुछ मिसकंडक्ट करता है तो उसके खिलाफ एक्शन लिया जा सकता है। फिर कुछ जर्नल इंस्ट्रक्शंस हैं कैंडिडेट के लिए, क्या क्या है, कैसे आपको अप्लाई करना है, एग्जामिनेशन सेंटर एंड वो आपको जब आपका एडमिट कार्ड आएगा उस पर बता दिया जाएगा। एग्ज़ाम का पैटर्न इन्होंने बताया है। पार्ट वन एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट होगी चालीस नंबर का एंड पार्ट टू में सिक्स मार्क्स हो गए। ये एक, एक आपसे एक रिटन टेस्ट लिया जाएगा इसका, उसी के बेस पे आपका सिलेक्शन होगा। रिटन टेस्ट में आपको कापी पेन से लिखना होगा। अदर इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशंस, उसके बाद अगर और कोई इन्फॉर्मेशन इसमें है मैं आपको बता देता हूँ। अदरवाइज ये आप W W W Exim Bank India dot in की वेबसाइट पे जाके ये सारी डिटेल चेक कर सकते हैं। फिर हाउ टू अप्लाई, ये एप्लीकेशन आपको ऑनलाइन मोड में अप्लाई करनी है। अप्लाई करने के लिए आपके पास एक स्कैन फोटोग्राफ होना चाहिए 4.5 इंटू थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का, और उसकी जो साइज़ है वो 20 के बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और जो डॉक्यूमेंट मांगे गए हैं वो आपको स्कैन करके उसमें अपलोड करने हैं, उसमें रजिस्टर्ड करके अपलोड करने हैं सारे डॉक्यूमेंट। और उसके बाद में एक सिग्नेचर स्कैन किए हुए वहाँ पे होने चाहिए, जो आपको वहाँ पे अप्लाई करोगे तो वहाँ अपलोड करने पड़ेंगे। इसी के साथ अगर ये video आपको अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी, तो आप इस video को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिए और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए ताकि आने वाले और भी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। इसी के साथ ये video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।